नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel perfect study GS में। दोस्तों आज हम लेकर आए हैं bihar si mains का Practice Set नंबर 14। तो दोस्तों इससे पहले हम 13 Practice Set करा चुके हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर इसे देख सकते हैं। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पे नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सअप, टेलीग्राम के माध्यम से, और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, क्योंकि जो भी मैं वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको पहले मिलेगा। तो दोस्तों ये जो Practice Set है हम प्लेटफॉर्म बुक से करा रहे हैं, जिसका यह वॉल्यूम 2 है प्लेटफॉर्म बुक का, और इसमें हम लोग 80 क्वेश्चन का डिस्कशन करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों आज का टेस्ट स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन हो जाएगा, 1789 की क्रांति के बाद फ्रांस में किस प्रकार की शासन व्यवस्था स्थापित की गई? हम आपको 5 सेकंड का समय दे रहे हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि संवैधानिक राजतंत्र। 1789 ईस्वी में फ्रांस की क्रांति के बाद गणतंत्र स्थापित किया गया था और 1804 ईस्वी में 1804 ईस्वी में नेपोलियन ने गणतंत्र को समाप्त कर, समाप्त कर राजतंत्र स्थापित कर लिया। नेपोलियन को क्रांति का पुत्र कहा जाता है, जिन्होंने क्रांति का गला घोट दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि जूते हुए खेत का प्रमाण किस हड़प्पाई स्थल से मिला है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कालीबंगन से। कालीबंगन जो है वह राजस्थान के गंगा सागर जिला में स्थित है और कालीबंगन से जो है अलंकृत, अलंकृत ईंट, ईंट प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, भारत में हरित क्रांति किस दशक में हुई? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 1960 के दशक में। हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? तो हरित क्रांति का जनक कहा जाता है नॉर्मन बोरलॉग को कहा जाता है। नॉर्मन बोरलॉग को कहा जाता है हरित क्रांति का जनक। और भारत में हरित क्रांति की शुरुआत जो हुआ था 1966 से 67 में हुआ था, 1966 से 67 ईस्वी में माना जाता है। और भारत में हरित क्रांति का जनक एम एस स्वामीनाथन को, किनको? तो एम एस स्वामीनाथन, स्वामीनाथन को कहा जाता है भारत में हरित क्रांति का जनक माना जाता है। और हरित क्रांति का जन्मभूमि, हरित क्रांति का जन्मभूमि अगर पूछ देता है तो जन्मभूमि जो है वह पंतनगर है। पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय, पंत, पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय को माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
यंग यूरोप की स्थापना किसने की थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मैजनी ने। यंग यूरोप की स्थापना मैजनी द्वारा किया गया था। यंग यूरोप की स्थापना जो किया गया था अठारह सौ चौंतीस ईस्वी में किया गया था। यंग इटली की स्थापना जो किया गया था अठारह सौ इकतीस ईस्वी में किया गया था और यंग इटली की स्थापना जोसेफ मैजनी ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, मराठों द्वारा अंग्रेजों के साथ सत्रह सौ बिरासी ईस्वी की सालाबाई की संधि किसके आग्रह पर की गई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सिंधिया। मराठों द्वारा अंग्रेजों के साथ सत्रह सौ बिरासी ईस्वी की सालाबाई की संधि सिंधिया के आग्रह पर की गई थी और प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध जो हुआ था वह सत्रह सौ पचहत्तर से बेरासी ईस्वी के बीच हुई थी और सालाबाई की संधि जो हुई हुआ था वह सत्रह सौ बेरासी ईस्वी को पेशवा माधवराव के कार्यवाहक महादजी सिंधिया एवं अंग्रेजों के बीच प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध को समाप्त करते हुए एक संधि हुई, इसकी एक संधि हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, सबसे अधिक बोले जाने वाली, सबसे अधिक बोली लगाने वालों को भूमि राजस्व वसूल करने का अधिकार देने की व्यवस्था का आरंभ सर्वप्रथम किसने किया? इसका राइट आंसर करना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Lord Warren Hasting. सबसे अधिक बोली लगाने वाले को भूमि राजस्व वसूल करने का अधिकार देने की व्यवस्था सर्वप्रथम लॉर्ड वारेन हेस्टिंग ने किया था। और पलासी के युद्ध के उपरांत, पलासी के युद्ध के उपरांत संपन्न इलाहाबाद की संधि सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी के बाद कंपनी को बिहार, बंगाल और उड़ीसा में भू राजस्व प्रशासन का अधिकार मिल गया। वारेन हेस्टिंग ने बोली लगाने की प्रथा की शुरुआत की, जिसमें सर्वाधिक ऊंची बोली लगाने वाले को लगान वसूली का पाँच वर्षीय, पाँच वर्षीय कितना तो पाँच वर्षीय अधिकार प्राप्त होता था। और सत्रह सौ, सत्रह सौ सतहत्तर में, सत्रह सौ सतहत्तर में यह अधिकार एक वर्ष कर दिया गया, एक वर्ष कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वर्ष 1920 में लाहौर से लाला लाजपत राय द्वारा कौन सा उर्दू समाचार पत्र प्रारंभ किया गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वंदे मातरम। यह बहुत लोकप्रिय समाचार पत्र था जिसकी लगभग 5000 प्रतियां प्रतिदिन लोगों तक पहुंची थी। विवादों के कारण 10 मई 1927 को इस समाचार पत्र को पुलिस द्वारा जब्त कर लिया गया था। बाद में लाहौर से ही लाला लाजपत राय ने दी पीपुल, दी पीपुल दी पीपुल नामक साप्ताहिक अंग्रेजी समाचार पत्र का भी संपादन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Shrimati Annie Besant. इन्होंने वर्ष 1917 ईस्वी में कलकत्ता में संपन्न हुए कांग्रेस के बत्तीसवें अधिवे वार्षिक अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। एनी बेसेंट ने सितंबर 1916 में मद्रास में अखिल भारतीय होम रूल लीग की स्थापना की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 1905 ईस्वी में बंगाल विभाजन किस वायसराय ने किया? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Lord Curzon. Bengal विभाजन लॉर्ड कर्जन जो अठारह सौ निन्यानवे से 1905 के कार्यकाल में किया था। बंगाल विभाजन के निर्णय की घोषणा जो हुआ था आपको वह 19 जुलाई 19 जुलाई 1905 को की गई थी। और बंगाल विभाजन लागू कब हुआ था? तो लागू हुआ था आपको 16 अक्टूबर 1905 को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, किस चीनी राजा ने 220 ईस्वी पूर्व चीन की विशाल दीवार के निर्माण कार्य प्रारंभ किया था? किस चीनी राजा ने 220 ईस्वी पूर्व चीन की विशाल दीवार के निर्माण कार्य प्रारंभ किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Shi Huang Ti. चीन की उत्तरी सीमा में सुरक्षा की दृष्टि से दीवार का निर्माण कार्य प्रारंभ किया गया था। चीन का विशाल दीवार जो है वह आपको 6000 किलोमीटर से लंबी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मोहम्मद गोरी ने जयचंद को किस युद्ध में पराजित किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चंदावर का युद्ध जो हुआ था ग्यारह सौ चौरानवे में, इसी में मोहम्मद गोरी ने आपको पराजित किया था जयचंद को। मोहम्मद गोरी ने जयचंद को पराजित किया था। और चंदावर वर्त थी ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में जो चंदावर के युद्ध में मोहम्मद गोरी ने कन्नौज के गहड़वाल राजा जयचंद को पराजित किया था। यह जो जयचंद थे यह कहाँ के थे? तो यह गहड़वाल, कन्नौज के गहड़वाल के थे। और चंदावर वर्तमान में कहाँ है? तो फिरोजाबाद जिले में है। चंदावर कहाँ है वर्तमान में? तो फिरोजाबाद जिले में है। और जयचंद ने तराइन के द्वितीय युद्ध में मोहम्मद गोरी को सहायता दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित में से किसे काला पैगोडा के नाम से जाना जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कोणार्क का सूर्य मंदिर।
काला पैगोडा कोणार्क के सूर्य मंदिर को कहा जाता है। सौर मंदिर, सौर मंदिर जो है, सौर मंदिर ये जो ऑप्शन ए में दिया हुआ है ये आपको महाबलीपुरम में है, जिसे रथ मंदिर भी कहते हैं। सौर मंदिर को नरसिंह वर्मन प्रथम ने, नरसिंह वर्मन प्रथम ने बनवाया था। और कश्मीर के मार्तंड मंदिर, वो भी जिसको सूर्य मंदिर का निर्माण जो किए थे वो थे आपको ललितादित्य ने किए थे, ललितादित्य ने किए थे, जो कि आपको कश्मीर के मार्तंड मंदिर है उसको निर्माण ललितादित्य मुक्तापीड़ द्वारा किया गया था। देवगढ़ का मंदिर का निर्माण जो है यह आपको गुप्त काल में हुआ था। देवगढ़ के मंदिर का निर्माण गुप्त काल में किया गया था। और मोढेरा के मोढेरा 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 के सूर्य मंदिर का निर्माण, मोढेरा के सूर्य मंदिर का निर्माण गुजरात के चालुक्य शासक के द्वारा निर्माण करवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, अलमाटी बांध किस नदी पर बना है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Krishna. Krishna नदी का उद्गम जो होता है, उद्गम है वह महाबलेश्वर के समीप पश्चिमी पहाड़ से हुआ है। कृष्णा नदी की लंबाई कितनी है? तो 1401 किलोमीटर है। और कृष्णा की कुछ सहायक नदियां हैं जैसे भीमा हो गया, तुंगभद्रा, मूसी, अमरावती, कोयना, मालप्रभा, पंचगंगा, दूधगंगा, घाटप्रभा आदि। और कृष्णा नदी पर नागार्जुन सागर परियोजना है जो कि आंध्र प्रदेश राज्य में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, इनमें से भारत का प्रमुख जलयान निर्माण केंद्र कौन सा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Cochin. Cochin Bharat का सबसे बड़ा प्रांगण वाला बंदरगाह है। कोचिन बंदरगाह को पूर्व का वेनिस भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि भारत में कुल्लू घाटी किसकी खेती के लिए प्रसिद्ध है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सेब के लिए। जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश भारत में सेब के लिए प्रसिद्ध है। आलू का सबसे अधिक उत्पादक उत्तर प्रदेश में होता है और भारत में नागपुर में नींबू संतरा के लिए प्रसिद्ध है। और नारियल का सबसे अधिक उत्पादक केरल राज्य में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से वह इस्पात संयंत्र कौन सा है जिसकी स्थापना द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान नहीं की गई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Bokaro. Bokaro इस्पात संयंत्र की स्थापना द्वितीय पंचवर्षीय योजना में नहीं हुआ। बोकारो इस्पात संयंत्र की स्थापना जो हुआ था आपको उन्नीस सौ अड़सठ में किया गया था। यानी कि द्वितीय पंचवर्षीय योजना में बोकारो बोकारो इस्पात संयंत्र की स्थापना नहीं हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित में से बिजली का नवीकरण संसाधन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पानी। पन बिजली का नवीकरण संसाधन है। कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस पारंपरिक ऊर्जा का स्रोत है जो गैर नवीकरणीय संसाधन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सुनामी का मुख्य कारण क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, समुद्री सतह पर भूकंप। सुनामी जापानी शब्द है, अंतःसागरीय भूकंपों को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, पृथ्वी के चारों ओर वायुमंडल के ताप स्तर के तीन सुस्पष्ट विशेषताएं हैं। निम्नलिखित में से वह कौन सा एक परतों से ऊपर की ओर का सही विन्यास है? भूपृष्ठ से ऊपर की ओर का सही विन्यास है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्षोभ मंडल, समताप मंडल, थर्मोस्फीयर। पृथ्वी के चारों वायुमंडल का सुस्पष्ट विन्यास क्षोभ मंडल, समताप मंडल, थर्मोस्फीयर है और 18 से 32 किलोमीटर की ऊंचाई तक समताप मंडल है, जहां समान ताप रहता है। ओजोन मंडल की ऊंचाई जो है वह 32 से 60 किलोमीटर 60 किलोमीटर तक है। समताप मंडल वायुयान के उड़न का आदर्श अवस्था है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बिहार में प्रायः कैसी मिट्टी पाई जाती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जलोढ़ मिट्टी। नवीन जलोढ़ मिट्टी को खादर एवं पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बांगर कहा जाता है। और गंगा नदी के उत्तरी भाग बिहार में खादर एवं गंगा के दक्षिणी भाग बिहार में बांगर मिट्टी की प्रधानता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत की संविधान सभा का अध्यक्ष कौन था? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, doctor Rajendra Prasad. संविधान का प्रथम और अस्थायी अध्यक्ष सच्चिदानंद सिन्हा को 9 दिसंबर 1946 को बनाया गया था और सच्चिदानंद सिन्हा के दो दिन बाद यानी कि 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान का अस्थायी सदस्य बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व की प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Shrimati Sirimavo Bandaranaike, जो कि श्रीलंका से थी और 1960 ईस्वी में श्रीलंका की प्रधानमंत्री बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों का निर्वाचन कौन करता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, महासभा तथा सुरक्षा परिषद संयुक्त रूप से।
अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना अंतर्राष्ट्रीय समस्याओं के समाधान के लिए किया जाता है। इसमें न्यायाधीशों की संख्या, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ है? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय हेंग में है। हेंग कहाँ है? तो नीदरलैंड में। इसमें न्यायाधीशों की संख्या कितनी है? तो पंद्रह है, जिसका एक बटा तीन पाँच वर्षों बाद हट जाते हैं। इस प्रकार न्यायाधीशों की नियुक्ति नौ वर्षों के लिए होती है। और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की भाषा क्या है? तो फ्रेंच और अंग्रेजी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से संविधान का वह अनुच्छेद कौन सा है जो जम्मू और कश्मीर की विशेष दर्जा प्रदान करता था, जिसे संविधान की सूची से हटा दिया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 370। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि उद्देशिका। उद्देशिका संविधान का भाग है, इसमें संविधान संशोधन किया जा सकता है। संवैधानिक उपचारों के अधिकारों को डॉक्टर अंबेडकर भारतीय संविधान के हृदय एवं आत्मा कहा है। अनुच्छेद बत्तीस के तहत सर्वोच्च न्यायालय, अनुच्छेद बत्तीस के तहत सर्वोच्च न्यायालय तथा अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के तहत उच्च न्यायालय पांच प्रकार के रिट जारी करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस देश में महात्मा गांधी की एक कांस्य प्रतिमा का उद्घाटन किया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Switzerland. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक कौन है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि श्री अरविंद घोष। अरविंद घोष का जन्म जो हुआ था वो पंद्रह अगस्त अठारह सौ अड़तालीस को हुआ था और पांडिचेरी में अपना आश्रम बनाया और new lamps for the world पुस्तक भी श्री अरविंद घोष ने लिखी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि किसी राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Sucheta Kripalani. किसी राज्य की प्रथम राज्यपाल थी सरोजिनी नायडू और प्रथम महिला कांग्रेस के अध्यक्ष भारतीय जो थी वह सरोजिनी नायडू थी, जो कि उन्नीस सौ पच्चीस के कानपुर अधिवेशन में अध्यक्ष बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संगीत के क्षेत्र में ख्याति प्राप्त कितने व्यक्तियों को अब तक भारत रत्न प्रदान किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चार। उन्नीस सौ निन्यानवे में पंडित रविशंकर को दिया गया, दो हज़ार एक में लता मंगेशकर और उस्ताद बिस्मिल्लाह खां को प्रदान किया गया और दो हज़ार आठ में भीमसेन जोशी को भारत रत्न दिया गया। भारत रत्न सर्वप्रथम उन्नीस सौ चौवन में दिया गया और भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी और मदन मोहन मालवीय को दो हज़ार पंद्रह ईस्वी में दिया गया है। भारत रत्न सबसे बड़ा असैनिक पुरस्कार है। देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न भारत के राष्ट्रपति द्वारा प्रदत्त की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विश्व ठहाका दिवस कब मनाया जाता है?
इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 10 जनवरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मोडेम नाम निम्नलिखित में से लिया गया है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D modulator demodulator. Next question देखते हैं, पहली भारतीय महिला जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष बनी थी। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D Sarojini Naidu. Next question देखते हैं, नेटिविटी चर्च कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बैथलेहम में। नेटिविटी चर्च के कारण भारी युद्ध हुआ। धर्म युद्ध ईसाई और मुसलमान के बीच लंबी अवधियों तक लड़ा गया था। नेटिविटी चर्च बैथलेहम में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, जब कोई व्यक्ति रोता है तो इसके सक्रियण के कारण नाक से जल विसर्जन होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अश्रुकारी ग्रंथि। अश्रुकारी ग्रंथि जो भय या सुख में अश्रु छोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पादपों में मूल रोमों की मूल भूमिका है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मृदा से खनिज लवण और जल अवशोषित करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तत्व एक्स एक ऑक्साइड का निर्माण करता है जिसका सूत्र एक्स टू ओ थ्री है। तत्व एक्स आवर्त सारणी में डैश की भांति समान समूह होने की संभावना अधिक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी एल्युमिनियम की भांति समान समूह होने की संभावना अधिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, डैश एस्कैरिन का साधारण नाम है। डैश एस्कैरिस का साधारण नाम है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A round worm ascaris का साधारण नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, निम्न में लाल संवहनीय संयोजी ऊतक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी रुधिर। संयोजी ऊतक विभिन्न अंगों और ऊतकों को संबंध करता है तथा उनके कुछ अवलंब भी देता है। संयोजी ऊतक आंतरिक अंगों के रिक्त स्थानों में भरी रहती है। संयोजी ऊतक तीन प्रकार के होते हैं, वास्तविक संयोजी ऊतक, कंकाल ऊतक, तरल ऊतक या संवहन ऊतक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, क्षार के संबंध में कौन सा सही नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी नीले लिटमस को लाल कर देता है या क्षार के संबंध में सही नहीं है। अम्ल जो है वह नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है। अम्ल मिथाइल ऑरेंज को लाल कर देता है। क्षार लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है। क्या करता है? तो नीला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अभी तक वैज्ञानिकों द्वारा पदार्थ की कितनी अवस्था तय की गई है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पाँच। भौतिक अवस्था के आधार पर पदार्थ को तीन वर्गों में बांटा जाता है, एक ठोस हो जाएगा, एक आपको द्रव हो जाएगा और एक गैस, एक गैस हो जाएगा। तो अन्य दो अवस्थाएं हैं प्लाज्मा तथा बोस आइंस्टीन संघनन है। किसी पदार्थ की अवस्था उनके अंतराण्विक बल पर निर्भर करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लार ग्रंथि से डैश एंजाइम स्रावित होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी एमाइलेज। लार ग्रंथि से एमाइलेज एंजाइम स्रावित होता है। मनुष्य में तीन जोड़ी लाल ग्रंथि पाई जाती है। मनुष्य के लार में लगभग नब्बे प्रतिशत जल तथा शेष दस प्रतिशत जो होता है वह एंजाइम होता है। लार में मुख्यतः दो एंजाइम पाए जाते हैं, ये टाइलिन और लाइसोजाइम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जब कोई वस्तु एक समान गति से गति कर रही हो तो इसका त्वरण क्या होगा? जब कोई वस्तु एक समान गति से गति कर रही हो तो इसका त्वरण क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि शून्य होगा। एक समान वेग का समय ग्राफ समय अक्ष के समानांतर होता है। यदि एक वस्तु एक समान त्वरण से सरल रेखा में गति कर रही हो तो वे वेग समय ग्राफ भी सरल रेखा होता है जो समय अक्ष के साथ कुछ कोण बनाती है तथा मूल बिंदु से गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि किसी ऋणात्मक परिमेय संख्या का व्युत्पन्न, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक ऋणात्मक परिमेय संख्या होती है। किसी ऋणात्मक परिमेय संख्या का व्युत्पन्न एक ऋणात्मक परिमेय संख्या होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यदि आप एक गिलास को पानी और बर्फ को पूरी तरह भरते हैं और बर्फ पूरी तरह गल जाती है तो क्या होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जल स्तर पूर्ववत रहेगा। यदि आप एक गिलास को पानी और बर्फ से पूरी तरह भरते हैं तो बर्फ पूरी तरह गल जाती है, जो जल स्तर पर पूर्वोत्तर होगा। जब बर्फ पानी में तैरती है तो उसके आयतन का एक बटा दस जो है, एक बटा दस भाग पानी के ऊपर रहता है तथा नौ बटा दस भाग जो है वह पानी के भीतर रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, द्रव्यमान या आयतन बराबर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि घनत्व। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जल का जल वाष्प में परिवर्तन जो है यह रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है। दूध का दही बनना रासायनिक परिवर्तन है, लोहे में जंग लगना रासायनिक परिवर्तन है और शरीर में भोजन का पाचन भी रासायनिक परिवर्तन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से आघातवर्धनीय धातु कौन सी है?
इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि गोल्ड, यानी कि सोना। सोना क्या है? तो आघात वर्धनीय धातु है। सोना एक कोमल चमकदार तन धातु है। सोना को अयस्क, केलावेराइट और सिल्वेनाइट है। सोना सबसे अक्रियाशीलता वाला धातु है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अंतर्वेशी विभज्योतक पाए जाते हैं। अंतर्वेशी विभज्योतक पाए जाते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पत्तियों के तल में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निम्न में से किसके समान होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्षारीय धातुओं के। हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्षारीय धातुओं के समान होता है और कक्षाओं एवं उपकक्षाओं में इलेक्ट्रॉनों के वितरण को परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, आपतित किरण और परावर्तित किरण के बीच का कोण अगर 80 डिग्री है तो आपतित कोण का मान कितना होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 40 डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से वह कौन यह बताता है कि तत्वों के गुण उनके परमाणु संख्या का आवर्धित कार्य है, आवधिक आवधिक कार्य है। निम्नलिखित में से कौन यह बताता है कि तत्वों के गुण उनके परमाणु संख्या का आवधिक कार्य है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि आधुनिक आवधिक नियम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन सी घटना द्वारा पौधे केवल एक, एक जनक द्वारा रोग मुक्त रूप में उगाया जा सकता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उत्तक संवर्धन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, वह वस्तुएं जिनका गंध एसिडिक तथा बेसिक माध्यम में बदलता हो को डैश कहते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ऑल्फैक्टरी संकेतक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जब प्रकाश एक सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करता है तो इसकी गति पर क्या प्रभाव पड़ता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि बढ़ती है। रोमर ने सर्वप्रथम प्रकाश का वेग निर्धारित किया। प्रकाश का वेग सर्वाधिक निर्वात या वायु में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक डायमंड में प्रत्येक कार्बन परमाणु डैश से बंधे होते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चार अन्य कार्बन परमाणुओं से। कार्बन आवर्त सारणी के वर्ग चौदह का सदस्य है। कार्बन को सार्वभौमिक तत्व माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एल्युमिनियम धातु केवल निम्नलिखित द्वारा निष्कर्षित किया जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, electro electrolyse. Electrolyse के द्वारा एल्युमिनियम धातु निष्कर्षित किया जाता है। एल्युमिनियम, एल्युमिनियम धातु का मुस्क, मुख्य अयस्क जो है वो बॉक्साइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अमीबा, पेरामीशियम और बैक्टीरिया डैश द्वारा बनते हैं।
इसका राइट आंसर हो जाएगा ये सभी, यानी कि बाइनरी विखंडन के द्वारा, बंडिंग द्वारा और बहु विखंडन के द्वारा अमीबा, पैरासीमिया और बैक्टीरिया, यह तीनों के द्वारा बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, गति करती हुई यह कार विपरीत दिशा में आती हवा का सामना करती है, कार पर हवा द्वारा किया गया कार्य होगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ऋणात्मक। यदि बल विस्थापन के विपरीत हो तो कार्य ऋणात्मक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हैलोजन में डैश होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दो गैस, एक तरल और दो ठोस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विभवांतर भी और विद्युत धारा आई के बीच संबंध की खोज किसने की थी? विभवांतर और विद्युत धारा के बीच संबंध की खोज किसने की थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Ohm. Next question देखते हैं, मुंगेर जो है बिहार में है, अपनी राजधानी बनाने वाला पाल शासक था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि देवपाल। पाल वंश का संस्थापक गोपाल था। गोपाल को जनताओं ने शासक चुना। गोपाल जो था वह बौद्ध धर्म के मानने वाले थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 11 अगस्त 1942 को सचिवालय पटना के समय झंडा फहराने के क्रम में सात छात्रों की मौत पुलिस की गोली से हो गई थी। इन छात्रों की जुलूस पर गोली चलाने का आदेश दिया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, W G Archer ने। सही भारत छोड़ो आंदोलन का निर्णय कांग्रेस कार्यकारिणी परिषद ने वर्धा में आयोजित 14 जुलाई 1942 को बैठक में लिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्नलिखित में से राज्यसभा के विषय में कौन सा कथन सही नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इसका कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, यह सही नहीं है। राज्यसभा के कार्यकाल छः वर्ष का होता है और इसको भंग नहीं किया जा सकता है, सही है। प्रत्येक दो वर्ष बाद इसके एक तिहाई सदस्य का कार्यकाल समाप्त होता है, ये भी सही है। और इसके सदस्य तीस वर्ष से कम आयु के नहीं होते, ये भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मूल अधिकार के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उच्चतम न्यायालय के मूल अधि-, मूल क्षेत्राधिकार के अंतर्गत नहीं आते। उच्चतम न्यायालय के मूल क्षेत्राधिकार के अंतर्गत नहीं आते। यह वाद योग नहीं है, सही है। न्याय योग नहीं है, सही है। और संशोधन योग नहीं है, ये भी सही है। लेकिन जो मूल अधिकार के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, तो आपको डी नंबर जो है कथन वही सही है। और ये जो तीन गो क्वेश्चन दिया हुआ है कि यह वाद योग नहीं है, यह गलत है, न्याय योग नहीं है, यह भी गलत है, और संशोधन योग नहीं है, यह भी गलत है। लेकिन उच्चतम न्यायालय के मूल क्षेत्राधिकार के अंतर्गत नहीं आते हैं, ये सही है।
मौलिक अधिकार का संवैधानिक उपचार का उल्लेख अनुच्छेद बत्तीस में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्न में से किसे दक्षिण गंगोत्री के नाम से जाना जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भारत का प्रथम अंटार्कटिक शोध केंद्र। दक्षिण गंगोत्री की स्थापना उन्नीस सौ बेरासी में किया गया और दक्षिण गंगोत्री की स्थापना डॉक्टर कासिम के नेतृत्व वाली टीम द्वारा किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान स्थित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कोयम्बटूर में। केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान लखनऊ में है। रमन रिसर्च संस्थान बेंगलुरु में है। केंद्रीय जूट प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान कोलकाता में है। भारतीय सर्वेक्षण विभाग देहरादून में है। भारतीय मौसम वेधशाला पुणे में है और भारतीय खगोल संस्थान बेंगलुरु में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। महाविस्फोटक सिद्धांत संबंधित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ब्रह्मांड की उत्पत्ति से। Big bang theory George Lemaitre ने दिया। ब्रह्मांड का प्रसार हो रहा है। ब्रह्मांड का विस्तार डॉल डॉलर प्रभाव पर प्राप्त प्रेक्षण, जिसे अवरक्त विस्थापन कहा जाता है, आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, पृथ्वी की आयु निर्धारित करने में निम्नलिखित में से कौन सी विधि का प्रयोग करते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, uranium dating. Uranium विधि से सूर्य की आयु भी निर्धारित किया जाता है। पृथ्वी की आयु चार दशमलव छः अरब वर्ष माना जाता है। सूर्य की आयु पाँच सौ करोड़ वर्ष माना जाता है। रिंग विधि से वृक्षों की आयु ज्ञात किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। महासागर में ज्वार भाटा की उत्पत्ति के क्या कारण है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सूर्य और चंद्रमा के संयुक्त प्रभाव से महासागर में ज्वार भाटा की उत्पत्ति के कारण है। दोस्तों, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों में शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसे लाइक करें। और आप लोगों को रिक्वेस्ट है कि आप पूरा अस्सी क्वेश्चन को आप लोग देखें और इसको बनाएं। अगर आप इसका पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल, जो कि हम डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे देंगे, ज्वाइन कीजिए और वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एशिया की सबसे लंबी नदी कौन है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Yangtze. Yangtze नदी की लंबाई सत्तावन सौ संतानवे किलोमीटर है। नील नदी विश्व की सबसे लंबी नदी है। नील नदी की लंबाई छियासठ सौ नब्बे किलोमीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। व्यापारिक पवनें कहाँ से चलती है?
इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उपोष्ण उच्च दाब से। कहाँ से चलती है? तो उपोष्ण उच्च दाब से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन सी भूमध्यसागरीय जलवायु की विशेषता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, शीत ऋतु में वर्षा। भूमध्यसागरीय जलवायु विस्तार 30 डिग्री से 45 डिग्री दोनों गोलार्धों के बीच महाद्वीपों की पश्चिमी तटों पर मिलता है। ग्रीष्मकाल सूखा और शीतकाल आर्द्र रहता है। जाड़े की ऋतु में पछुआ पवनों द्वारा होने वाली वर्षा इसकी प्रमुख विशेषता है। यहाँ पर अंगूर और नींबू फल बड़े पैमाने पर उगाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन परत बताती है। इसका राइट आंसर करना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पृथ्वी की सतह से लगभग 32 से 60 किलोमीटर ऊपर वायुमंडल की परत। ओजोन परत की मोटाई मापने में डॉब्सन इकाई का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पायस एक कोलाइड होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, द्रव में द्रव का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, माय लाइफ माय मिशन किसकी आत्मकथा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Baba Ramdev. Next question देखते हैं, भारत की सबसे लंबी सुरंग जवाहर टनल किस राज्य में स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Jammu Kashmir. Bharat की सबसे लंबी सुरंग जवाहर सुरंग टनल जम्मू और कश्मीर राज्य यानी कि आपके शासित प्रदेश में स्थित है। बनिहाल दर्रे से जम्मू से श्रीनगर जाने का मार्ग गुजरता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में सबसे अधिक साक्षर संग्रह क्षेत्र है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लक्षद्वीप। लक्षद्वीप की साक्षरता दर 2011 के अनुसार बानवे दशमलव एट एट परसेंट है। लक्षद्वीप जनसंख्या और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तीसरी कसम फिल्म किसकी उपन्यास पर आधारित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option option number C, Phanishwar Nath Renu. Phanishwar Nath Renu ने मैला आंचल नामक प्रसिद्ध प्रथम आंचलिक उपन्यास लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से देश मैकमोहन रेखा के दोनों ओर स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भारत और चीन। मैकमोहन रेखा 1914 में निर्धारित किया गया, अब चीन मैकमोहन रेखा को नहीं मानता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, महात्मा गांधी ने अपना रंगभेद के विरुद्ध आंदोलन कहाँ शुरू किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि नटाल। नटाल में शुरू किया था। यह दक्षिण अफ्रीका के नटाल प्रांत से रंगभेद के विरुद्ध आंदोलन चलाए थे। महात्मा गांधी 1907 ईस्वी में रंगभेद नीति का सर्वप्रथम विरोध दक्षिण अफ्रीका का नटाल प्रांत में किया गया। भारत में गांधी जी द्वारा सर्वप्रथम सत्याग्रह चंपारण में किया गया। चंपारण सत्याग्रह के के द्वारा उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में गांधी जी ने तीन कठिया पद्धति को समाप्त करने में सफलता पाई। भारत में ऑल इंडिया लेवल का प्रथम आंदोलन गांधी जी द्वारा उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में रॉलेट एक्ट के विरोध में किया गया। तो दोस्तों, ये थे बिहार एसआई मेंस का Practice Set नंबर चौदह। अगर आपने कैसा लगा ये वीडियो ज़रूर बताएं, कमेंट करें और आप इसको वीडियो को पूरा देखें और अस्सी क्वेश्चन बनाएं और बताएं कि आपका कितना इसमें स्कोर हो रहा है। और दोस्तों, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सअप और टेलीग्राम के माध्यम से, और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। दोस्तों, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि हम बिहार एसआई प्री दो हज़ार बीस के लिए भी Practice Set चला रहे हैं। हम तीन Practice Set करा चुके हैं। अगर आप को उसे बनाना चाह रहे हैं तो आप मेरे चैनल पे आके उसे बना सकते हैं। और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए, उस पर पीडीएफ मिल जाएगा। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।